तो hello friends, welcome to my YouTube channel online fast trick. तो फ्रेंड्स, फिर से मैं आज के आपके लिए फिर से एक वैकेंसी के लिए अपडेट लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड्स, अपडेट क्या है भाई, यहाँ पर जो है वन विभाग में जो है आपकी जो वन विभाग होता है, ठीक है, उसके अंदर आपके जो वैकेंसी आउट की गई है। वैकेंसी क्या है यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करने वाले हैं। यहाँ पर जो वन रक्षकों वन रक्षकों की भर्ती है ना, वो यहाँ पर आई हुई है, ठीक है। और आप इससे अगर देखना चाहेंगे तो ऊपर मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, यहाँ ये जो है। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ये इसका जो एडवर्टाइज नंबर होता है ये देख सकते हैं, ठीक है। और बात करें यहाँ पर फ्रेंड्स इसकी लास्ट डेट की, तो यहाँ पर अंतिम तिथि जो है एक, जो इकतीस मार्च होने वाली है, इकतीस मार्च 2022, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस पीडीएफ के माध्यम से मैं आप लोगों को इस भर्ती के इस भर्ती के रिगार्डिंग जो भी जानकारी है, जैसे भी प्रोसेस रहा रहेगा, मैं सारा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो यार वन विभाग में भर्ती है, आउट की गई है, तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मोड ऑफ ऑफलाइन में है, ठीक है। और बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो जो पुरुष है और महिला दोनों अप्लाई कर सकते हैं, सबसे अच्छी बात यह है, ठीक है। और बात अगले आ, आगे की है, यहाँ पर अगर यदि आपने ट्वेल्थ पास कर रखा हो किसी भी स्ट्रीम से, चाहे वो साइंस हो और चाहे आर्ट्स साइड हो, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग तो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात कर लेते हैं अब थोड़ा सा कि इसमें क्या-क्या जो वेतन वगैरह है वो क्या-क्या रहेगा और पोस्ट वगैरह। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात कर लेते हैं हम कि यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल्स में हम जानकारी यहाँ पर आप लोगों को अपडेट कराने वाला हूँ कि यहाँ पर एक चीज़ देख लीजिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित रिक्त जो पदों पर भर्तियों के लिए जो भारतीय नागरिकों से संविदा, भाई ये वैकेंसी आपकी परमानेंट तो नहीं है, मैं कह नहीं सकता इसको, ठीक है, बट यहाँ पर इसमें जो संविदा पर लिखा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं, संविदा के आधार पर आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो आपकी वैकेंसी है भाई संविदा के पदों पर आपकी निकाली गई है। और यदि कोई <clears throat> फ्रेंड्स इच्छुक है संविदा के पद पर, संविदा का मतलब होता है अगर आपका जो वर्क है वो अच्छा लगेगा और आपको कुछ समय आपको वैसे ही जो उनके अंडर में रह के आपको जॉब करनी पड़ेगी, और यदि आपका वर्क अच्छे से उनको आ, लगता है कि ये वर्क कर पा रहे हैं इस इस भर्ती के रिगार्डिंग, तो आपको जो परमानेंट भी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, जितनी भी संविदा पर वैकेंसी आती है उसका मतलब यही है। तो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे यहाँ पर पद का जो नाम है वही यहाँ पर फॉरेस्ट गार्ड, वन रक्षक, ठीक है, आप समझते हो। और एज की बात करें फ्रेंड्स, यहाँ पर 18 से 27 साल एज है और वेतन यार ठीक है, मतलब सैलरी देखो आपकी जो मान के चलो उन्नीस मतलब उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक सैलरी है।
और फ्रेंड्स जी हाँ, यहाँ पर जो सॉरी फ्रेंड्स मैंने शुरू में बता दिया था आपको कि जो मतलब किस किसी भी बोर्ड से मतलब यहाँ पर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा हो तो यहाँ पर दे रखा बारहवीं पास विज्ञान विषय सहित, ठीक है। तो आप इसके लिए जो है आपका जो पीसीएम वगैरह साइड आर्ट साइड तो आप भी तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जो है किसकी लास्ट डेट, आयु सीमा भी मैंने बता दी कब से। यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट नोटिस ये है कि भाई जो आयु सीमा आपकी जो एज काउंट होने वाली है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस के अनुसार ही की जाएगी। और अतिरिक्त वर्ग को ऊपरी आयु जो सरकारी मतलब छूट देती है उसके अनुसार आपको मिलेगी। भर्ती संबंधी फॉर्म अपने जो यहाँ पर मैं बता दूं फ्रेंड्स कि आपको भाई इसमें आवेदन तो करना ही है, बट यहाँ पर थोड़ी सी फ़ीस के बारे में डिटेल्स के बारे में जानकारी ले लेते हैं कि इसमें आपका जो फीस कितना लगने वाला है इस फॉर्म को जैसा आप अप्लाई करोगे। तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं यहाँ पर आवेदन शुल्क जो है सामान्य ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये का जो बैंक ड्राफ्ट है जो कि आपको यहाँ पर बनवाना है the director institute of wood science technology Bangalore, ठीक है, इसके पक्ष में आपको दे होगा। और महिला दिव्यांगों के लिए तीन सौ रुपये का शुल्क दे होगा। यानी कि जो अगर यदि पुरुष पुरुष फॉर्म भरते हैं, ठीक है, यदि फॉर्म जो मेल हैं वो फॉर्म को अप्लाई करते हैं उनको पाँच सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा, ठीक है। बैंक मैंने बता दिया किसके फेवर में आपको बनवाना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना यदि आप इस फॉर्म को भरने के लिए इच्छुक हो तो, ठीक है। और यदि भाई अगर आप चाहते हैं कि मैं इस फॉर्म को अच्छे से आपको भर के और एक वीडियो बना के आपको प्रोवाइड कराऊं कि फॉर्म कैसे भरना है, कहाँ से एंड करना है, कितने के जो फीस लगेगी, सबको प्रोसीजर अगर चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको वीडियो बना के प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। और तो फ्रेंड्स हम बात कर रहे थे मेल जो है वो किसी भी कैटेगरी का हो, ठीक है, वो जो है यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। यदि बात करें यहाँ पर मेल जो है फीमेल, यहाँ पर तीन सौ रुपये का जो उनको भुगतान करना पड़ेगा, ठीक है, उनको भी तीन सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। और बात कर लेते हैं फ्रेंड्स जो यहाँ पर सरकारी और जो आपकी शारीरिक मापदंड पुरुष आवेदन का का जो है यहाँ पर आपकी हाइट भी जो मैनेजमेंट होने वाली है, ठीक है फ्रेंड्स, आपकी हाइट जो है यहाँ पर दी हुई है इन्होंने कि शारीरिक मापदंड पुरुष आवेदनों आवेदकों का कद जो है 100 सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी गई है और चेस्ट आपका 79 से 84 सेंटीमीटर मांगा गया है। महिला, अगर महिला की हाइट की बात करें यहाँ पर 150 सेंटीमीटर से और ठीक है।
इस प्रकार आप देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो भाई आप इकतीस मार्च से पहले पहले इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और एड्रेस मैं बता दूं फ्रेंड्स आपको कि कहाँ भेजना होगा, जो अंतिम तिथि से पहले आपको इस एड्रेस पर आपको सेंड करना है। आप इसका स्क्रीन भी शॉट ले सकते हैं। इसकी यहाँ पर एड्रेस है the director institute of wood science technology at course जो है मल्लेश्वर बेंगलुरु, ठीक है। इसके फेवर में आपको यहाँ पर ये एड्रेस इस पर आपको सेंड करना है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इसमें डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको सेंड करने हैं। भाई सारे जो है सर्टिफिकेट जितने भी रहेंगे मैं बताऊंगा वो सेल्फ अटेस्टेड आपको ही भेजने हैं, ठीक है। आपकी टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट और आपका जो यहाँ पर बात कर लें जाति, ठीक है, आधार कार्ड की टू कॉपी, सबकी टू कॉपी आपको सेंड करनी है और सेल्फ अटेस्टेड ही आपको भेजनी है, ठीक है। और यदि बात करें यहाँ पर फ़ोटो की, तो पासपोर्ट आकार के जो आपके फ़ोटो जिनके पीछे आवेदन का नाम, पता और अंग्रेजी अक्षर में बड़ा, मतलब आपको फ़ोटो के पीछे अपना एड्रेस लिखना है और एक स्वयं स्वयं पता लिफाफा आपको बिना टिकट के लगा कर भेजना है, ठीक है। उसमें कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। बस जब आप पचास रुपये का यहाँ पर पाँच सौ रुपये का सॉरी बैंक ड्राफ्ट बनवा दोगे तो आपको टिकट लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपल सा फॉर्म भरना है, पचास पाँच सौ रुपये का इसके फेवर में जो मैंने एड्रेस बताया था, director institute of wood science technology, इसके फेवर में आपको जो है अपना बैंक ड्राफ्ट बनवा लेना है और उसके बाद आपको सेंड कर देना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये तो वही जानकारी थी। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ अन्य शर्तें हैं इसकी। लिफाफे के अक्षर ऊपर जो मोटे अक्षरों में application for the post of forest guard आपको लिखना है। आवेदन पत्र के सभी कॉलम स्पष्ट अक्षरों में भरें। आवेदन में किसी प्रकार की कटिंग या ओवर राइटिंग नहीं हो, ठीक है। काट फीट नहीं होनी चाहिए भाई। एक अगर काट फीट रहेगी तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और यह जानकारी काट कर अपने पास रख लें। जैसे कि आप बैंक ड्राफ्ट बनवाओगे ना तो उसमें साइड में नीचे की साइड में आपको वहाँ पर दिया रहता है एड्रेस, वो थोड़ा सा आपके पास होना चाहिए। केवल चयनित अभ्यर्थियों को ही साक्षर के लिए जो बुलावा पत्र जारी किया जाएगा, मतलब जो साक्षरता होंगे उनको ही बुलावा पत्र भेजा जाएगा। और परीक्षा के लिए आने पर कोई डी ए टी ए नहीं दिया जाएगा, यानी कि आपको कोई भी किसी भी प्रकार का वहाँ पर शुल्क नहीं दिया जाएगा आने जाने का, ठीक है। वो अपना ही भुगतान आपको खुद करना ही पड़ेगा, मतलब जाने आने जाने की और आने की व्यवस्था आपको खुद करनी पड़ेगी। ये जो विभाग है कोई जिम्मेदारी इसकी कुछ नहीं होगी, आप अपने ही किराए से जाएंगे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं यहाँ पर संलग्न सत्यापित होने चाहिए, सारे जो सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए और जिन अभ्यर्थियों में उक्त पदों के लिए, देखो भाई यहाँ पर वो कैंडिडेट अप्लाई नहीं करेंगे कौन, जिन्होंने 2020 में आवेदन किया था। यह आवेदन दोबारा आवेदन पर नए पत्र न भेजें। इसमें साफ साफ लिख रखा है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप। मैं जूम करके यहाँ पर दिखा देता हूँ फ्रेंड्स कि कॉलम नंबर जो पॉइंट नंबर आठ की बात करें, जिन्होंने आवेदन ने उक्त पदों के लिए 2020 में आवेदन किया है वह आवेदन दोबारा पत्र आवेदन पत्र न भेजें, ठीक है। यदि और चाहते हैं इसके बारे में फुल डिटेल्स की, ये आप चाहते हो कि लग रहा है ये जो नोटिस है फेक है या मैं आपको गलत जानकारी दे पा रहा हूँ, तो आप जो भाई आपको प्रूफ के तौर पर जो एडवर्टाइज नंबर जो है आपका ये रहा, और अधिक जानकारी के लिए जो आपकी W W dot I W S T I C F R E dot government in पर देखकर किसी भी त्रुटि के लिए जो भाई यहाँ पर इन्होंने कह रखा है फ्रेंड्स कि आपको ये साइट पर जाकर आप अपना ये देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और भाई यदि चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और यदि आप चाहते हैं कि फॉर्म फिलअप की वीडियो आपको चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको फुल फॉर्म फिलअप की वीडियो आपको प्रोवाइड करा दूंगा बनाकर। और तब तक के लिए जय हिंद।